भार्दिय कुष्टी फेडरेशन पूरी तरह विवादों में घिर गई है। दिली के केड़ी जादो इंडोर्स टेडियम में 223 जुलाई को अलग-अलग वेट कडिगरी के पहलवानों का ओपन ट्रायल होने वाले हैं। इन पहलवानों का अलग ट्रायल आठ से दस अगस्त के बीच में कराया जाएगा। इसमें इनका मुगाबला ओपन ट्रायल में अच्छा प्रदर्शन करने वाले पहलवानों से होगा। धरने पर बैठे पहलवानों को स्पेशल ट्रीटमेंट देने पर ही सारी लड़ाई शुरू हुई है। सूतरों की माने तो एड़ो कमीटी में शामिल कुष्टी एक्सपर्ट अशोक कुमार गर्ग और ग्यान सिंग धरने पर बैठने वाले छे पहलवानों को ओपन ट्रायल से रियायत देने के पक्ष में थे। वहीं भारतिय टीम के कोच किसी भी खिलाडी को ओपन ट्रायल से रियायत नहीं देना चाहते हैं। उनका कहना है कि सबी खिलाडियों के साथ समान विवार होना चाहिए। किसी को स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं मिलना चाहिए। आपको क्या लगता है? क्या धरने बर बैठे पहलवानों को ओपन ट्रैल से छोट मिलनी चाहिए या नहीं? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं इस तरह की घबरों के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूलें